Hello everybody, welcome back again to the channel. तो आज का हमारा टॉपिक है counting of the votes recorded on EVM. का वोट्स जो है EVM की वोट की काउंटिंग जो है वो किस तरह से होती है एंड उसमें क्या प्रोसीजर जो है काउंटिंग का रहता है, एज काउंटिंग सुपरवाइज़र और काउंटिंग असिस्टेंट हमारा क्या काम है वहाँ पे। तो हम नेक्स्ट एक जो है लेक्चर इसके ऊपर भी लेके आएंगे कि डिस्क्रिपेंसीज एंड स्पेशल केसेस क्या हैं और उनको हमने किस तरह से वहाँ पे उस दिन देखना है। आपके एंड पे कोई डाउट या क्वेरी रहती है तो आप कमेंट सेक्शन में लिखें, मैं उसका रिस्पांस जो है वो दूंगा आपको। और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना और साथ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि अगर इस वीडियो में मैं वो कवर नहीं कर पाया तो नेक्स्ट जो लेक्चर होगा उसमें हम वो चीज़ भी कवर कर कर लेंगे, डिस्क्रिपेंसीज एंड स्पेशल केसेस उसके बारे में भी डिस्कशन करेंगे। और अगर आपकी कोई क्वेरी होगी तो वो आप इस वीडियो में आप कमेंट सेक्शन में लिख देना, ताकि नेक्स्ट जो टॉपिक होगा उस दिन हम वो भी चीज़ें जो है आपकी क्वेरीज वो भी उसमें इंक्लूड कर लेंगे। तो चलो करते हैं इसको शुरू। आज का ये जो हमारा टॉपिक है, तो सबसे पहले हमने इसमें करना क्या है वो चीज़ देख लीजिएगा। इसमें सबसे पहले है mandatory verification before the start of actual count on CU। हम हमारे पास आपको ये चीज़ जो है वो अच्छी तरह से अपने जहन में रखनी है या अपने नॉलेज में रखना है कि हमारे पास काउंटिंग हॉल के अंदर जो हमारे तीन यूनिट थे BU, CU and VVPAT, उनमें से सिर्फ CU यानी कि कंट्रोल यूनिट जिसके ऊपर डेटा सारा रिकॉर्डेड है वो ही यूनिट जो है काउंटिंग हॉल के अंदर उस दिन लाया जाता है काउंटिंग के दिन। एंड हमें सिर्फ CU के साथ ही उस दिन पहले डील करना है। और अगर कोई डिस्क्रिपेंसी राइज होती है उस केस में आ, हम हमें कोई दूसरा यूनिट भी लाना पड़ सकता है, वो हम आगे इसमें डिस्कस करेंगे। तो अगर आपके पोलिंग स्टेशन के ऊपर रीपोल हुआ है तो जिस भी CU के ऊपर to be continue counted to be counted लिखा है वो CU जो है आपका वो आपके पास आ जाएगा। और आने के बाद आपने उसकी एक वेरिफिकेशन जो है वो करनी है कि जो भी केस है उस केस के अंदर जिसके अंदर CU रखा है उस केस के टैग्स जो है वो इंटैक्ट होने चाहिए, जो केस के टैग्स जो हैं वो इंटैक्ट होने चाहिए। एंड then आपने जब इसको वेरीफाई कर लिया, इसकी वेरिफिकेशन के बाद आपको आपने इसको अच्छी तरह से देख लिया कि वो इंटैक्ट हैं, then आप फर्दर जो है वो प्रोसीड करेंगे। और फर्दर उसमें आप क्या चीज़ चेक करेंगे, आप CU को यानी कि कंट्रोल यूनिट को उस केस से बाहर निकाल के उसके ऊपर उसका यूनिक आईडी जो है वो उसको चेक करेंगे एंड पिंक पेपर सील और ग्रीन पेपर सील दोनों को चेक कर लेंगे कि क्या वो टेम्परिंग तो नहीं हुई इसके साथ, वो इंटैक्ट हैं वही हैं जो सेवनटीन सी के ऊपर जिसका नंबर जो है सील नंबर इसका आपकी ग्रीन पेपर सील का जो मेंशन है वही सील जो है इसके ऊपर लगी है। इसके बाद का जो कार्रवाई है वो इस तरह से है कि आपने सीयू को ऑन करना है, स्विच ऑन करना है एंड चेक करना है। जब सीयू की डिस्प्ले को देखना है और डिस्प्ले पे आपको poll start date time and poll end date time, ये दोनों चीज़ें जो है वहाँ पे आपको दिखाई देंगी। आपने इन दोनों चीज़ों को अपने जो मॉक पोल सर्टिफिकेट के ऊपर टाइम आपने मेंशन किया होगा वो टाइम वहाँ पे चेक कर लेना है कि क्लॉक जो है वो एग्जैक्ट थी मॉक पोल की, उस पर क्या टाइम है और यहाँ पे टाइम जो है वो किस तरह से आ रहा है। Start time and end time जो है वो आप चेक कर लीजिएगा। एंड अगर आप सेटिस्फाइड हैं यहाँ पे कि start and end time is okay, वो ठीक है, उसमें कोई किसी किस्म का जो है डिस्क्रिपेंसी आपको नहीं लगती, देन आप नेक्स्ट स्टेप की तरफ मूव करेंगे। एंड द नेक्स्ट स्टेप क्या होगा आपका, वो रहेगा आपका कि आप सी यू के रिजल्ट सेक्शन को ओपन करने से पहले आप सी यू का जो टोटल बटन है इसको प्रेस करेंगे। रिजल्ट सेक्शन को ओपन करने से पहले आप टोटल बटन प्रेस करके आप ये चेक कर लेंगे कि जो वोट जो है इसके ऊपर टोटल वोट्स रिकॉर्डेड हैं जो इसकी डिस्प्ले के ऊपर आ रहे हैं और सेवनटीन सी के पार्ट वन आइटम नंबर सिक्स के अंदर जो टोटल वोट्स लिखे हैं वो मैच कर रहे हैं या नहीं कर रहे। तो अगर वो मैच कर रहे हैं तो फिर आपने फर्दर प्रोसीडिंग जो है वो इसकी इस तरह से करनी है कि आपने नेक्स्ट जो स्टेप आपका है वो उस केस में ये रहता है कि आप रिजल्ट सेक्शन को ओपन करते हैं, आउटर डोर को, इनर डोर जो है वो उसके ऊपर स्पेशल टैग लगा होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जहाँ मेरा कर्सर है, यहाँ पे स्पेशल टैग लगा होता है। उस स्पेशल टैग को रिमूव किए बिना, इनर डोर को ओपन किए बिना आपने आउटर डोर के साथ ही करना है। आउटर डोर को ओपन कर दिया आपने, सील जो है उसको आउटर डोर पे जो ग्रीन पेपर सील थी उसको किया रिमूव, टैग रिमूव किया, एंड देन आप इनर डोर की तरफ आ गए। इसको नहीं छेड़ना आपने, इसको इंटैक्ट रहने देना है। एंड सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे आप देखेंगे, मैं आपको बता देता हूँ, ये जहाँ पे एरो ये कर रहा है ग्रीन पार्ट जो है इसका सील का, इसको आप पंचर करेंगे यहाँ से और आप रिजल्ट बटन को असेस कर लेंगे। जब रिजल्ट बटन आपने असेस कर लिया, आपने रिजल्ट बटन को प्रेस करना है। एंड रिजल्ट बटन जब आपने प्रेस किया, उस केस में देखिए आपकी मशीन जो है आ, करना क्या चाहिए, मशीन जो है वो आपको रिजल्ट शो करना शुरू कर देगी। वो poll start time, poll end time जो भी है वो मैसेजेस वहाँ पे डिस्प्ले होना शुरू हो जाएंगे। कैंडिडेट्स कितने थे वो डिस्प्ले होना शुरू हो जाएगा एंड कैंडिडेट वाइज आपको रिजल्ट जो है वो डिस्प्ले होना शुरू हो जाएगा। इन केस अगर यहाँ पे आपका, आपकी मशीन उस तरह से कोई मैसेज नहीं देती, कुछ इनवैलिड या कुछ समथिंग लाइक that, उस तरह का कोई एरर मैसेज आता है, उस केस में क्या करेंगे वो हम आगे वीडियो में डिस्कस करेंगे। लेकिन अगर आपकी मशीन ओके है, क्लोज हुई थी उस समय, प्रिजाइडिंग ऑफिसर ने पोल के बाद इसको क्लोज कर दिया था, तो रिजल्ट बटन जो है वो प्रेस करने पे आपका मशीन जो है वो रिजल्ट शो करना शुरू कर देगी। तो डिस्क्रिपेंसी के टाइम पे हमें क्या चीज़ करनी है, अगर वैसा नहीं होता वो हम नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा, क्योंकि ये, ये थोड़ा सा उस कंटेक्स्ट में अगर हम बात करें तो थोड़ी सी लंबी हो जाती है। And then if okay, start actual counting by pressing the result button on the CU. Actual counting जो है वो शुरू हो जाएगी। आपने जब एक्चुअल काउंटिंग शुरू होगी, आपने फॉर्म 17C का पार्ट सेकंड जो है उसके ऊपर वोट्स जो है वो रिकॉर्ड करते जाना, मतलब नोट करते जाना है। और ये नोट करेंगे जो भी सुपरवाइजर होंगे, काउंटिंग सुपरवाइजर, वो नोट करते जाएंगे। अपने फॉर्म 17C के पार्ट 2 के ऊपर एजेंट्स के साइन भी लेने होते हैं एंड सुपरवाइजर खुद के भी साइन जो है वो करते हैं। तो जब सभी कैंडिडेट्स का रिजल्ट आपके पास आ गया उस एक सीयू का, तो आपका एक राउंड कंप्लीट माना जाएगा। वो एक राउंड हो गया कि एक मशीन आपके पास आई, that means कि आपने एक राउंड जो है वो कंप्लीट किया। एंड मैं आपको जो चीज़ बताने जा रहा हूँ यहाँ पे वो इम्पोर्टेंट ये है कि आपने 17C के पार्ट 2 के ऊपर एजेंट्स के साइन भी लेने हैं एंड साथ ही साथ आपने साइन लेना है किसका, खुद के साइन भी करने हैं सुपरवाइजर साहब। लेकिन वहां जहां साइन होंगे उसके बीच में आप, आपको थोड़ी सी स्पेस दिखेगी, उस स्पेस में आपने ये कमेंट जो है वो लिखना है, we hereby certified that CU number or numbers is are same which were used in the polling station number. Number polling station का डाल लेंगे आप, जो भी उस मशीन के ऊपर पोलिंग स्टेशन का नंबर लगा होगा एड्रेस टैग के ऊपर आप देख के, तो ये कमेंट जरूर वहां पे पुट करना है before taking the signature and आप खुद के भी साइन करें उससे पहले। तो ये एक प्रोसेस करने के बाद आपका एक राउंड जो है वो उसका कंप्लीट हो जाएगा, अगर कोई डिस्क्रिपेंसी नहीं आती इन नॉर्मल केस। तो अगर डिस्क्रिपेंसी आती है, वो डिस्क्रिपेंसीज क्या हो सकती हैं और उनको किस तरह से रिजॉल्व करना है, अगली वीडियो में हम उसको डिस्कस करने वाले हैं। तो कुछ यहाँ पे <clears throat> और हैं जो मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूँ इसके। जब आपकी एक मशीन काउंट होगी, काउंट के बाद आपने उस ईवीएम यानी कि जो सीयू आपके पास आया था उसको आपने सील करना है। फिर से आपने सीयू के अंदर से पावर पैक यानी कि बैटरी जो है वो निकाल लेनी है और सील कर देना है उसको कैरिंग केस के अंदर। सीयू को कैरिंग केस के अंदर उसका रिजल्ट सेक्शन को बंद करेंगे आप, टैग लगाने की ज़रूरत नहीं है, रिजल्ट सेक्शन जस्ट क्लोज करनी है एंड कैरिंग केस के अंदर डाल के कैरिंग केस के ऊपर उसकी सीलिंग होनी है, उसके ऊपर वो सील लगेंगी। एंड सील यानी कि सील लगने का मतलब है कि उसके ऊपर आपको वो टैग लगा देने हैं जो बॉक्स है उसके ऊपर, उसके कैरिंग केस के ऊपर, और उसके ऊपर साइन होंगे आरओ के, आरओ साहब भी साइन करेंगे, कैंडिडेट हो सकता है या एजेंट हो सकते हैं, वो अपने साइन उसके ऊपर करेंगे। और फिर ये मशीन जो है वो स्ट्रांग रूम के अंदर चली जाएगी, ये कंट्रोल यूनिट वापस स्ट्रांग रूम के अंदर चला जाएगा, अपनी पोजीशन पे वहाँ पे ये प्लेस कर दिया जाएगा। जो भी डेजिग्नेटेड पर्सन होंगे वो उसको लेके जाएंगे और दूसरी मशीन आपके पास आ जाएगी। इस तरह से ये आपकी प्रोसेस जो है वो चलता रहेगा in normal circumstances. And special cases वो मैंने आपको पहले भी बताया, वो हम आगे चल के डिस्कस करेंगे। तो कुछ डिस्क्रिपेंसीज हो सकती हैं, वो मैं इसमें बता देता हूँ। दो चीज़ें मैं आज बताने वाला हूँ और नेक्स्ट वीडियो में हम बाकी चीज़ें जो हैं वो डिस्कस करने वाले हैं। Discrepancy in the date time of the start and end of poll in the control unit. अगर इस तरह की कोई डिस्क्रिपेंसी आती है कि इस डेट टाइम आपका जो है उसके अंदर कोई डिस्क्रिपेंसी है, आपने करना क्या है इस, इस, इस केस में आपने कंपेयर करना है जो डिफरेंस है डेट टाइम जो मॉक पोल सर्टिफिकेट के ऊपर आपने नोट किया उसके साथ इसको कंपेयर करना है जो मशीन के ऊपर डेट टाइम आ रहा है। अगर मॉक पोल सर्टिफिकेट का और इसका डेट टाइम जो है वो मैच कर रहा है तो देन आपका जो नॉर्मल वे में आपकी जो काउंटिंग प्रोसेस है वो चलता रहेगा। If difference does not match with the date time difference of the start and end at the time of counting, keep the EVM aside and refer the matter to commission. अगर वो डेट टाइम आपके उस डेट टाइम से मैच नहीं किया, उसमें अगर डिफरेंस आ रहा है कि आपका स्टार्ट टाइम मशीन के ऊपर कुछ और दिखा रहा है, मॉक पोल सर्टिफिकेट के ऊपर कुछ और लिखा हुआ था, तो उस केस में आपने मशीन को साइड पे कर देना है और मैटर जो है वो अपने आरओ, एआरओ को या ऑब्जर्वर जो भी वहाँ प्रेजेंट होंगे उनको इंटीमेट करना है। तो count the vote polled in the EVM in the usual manner, आपको काउंट करने हैं। जैसे अगर डिफरेंस समझ आ गया तो उस केस में ये काउंट करना है, अगर डिफरेंस समझ नहीं आया, आपको मिसमैच हो रहा है, उस केस में आपकी मशीन जो है वो साइड पे जाएगी। ये है discrepancy in the date and time. तो अगर क्लोज बटन नहीं प्रेस हुआ तो क्या होगा, आपके मशीन जो है सीयू वो क्या मैसेज देगी।
In the presence of the candidate their authorised agent under videography, आप ये दो काम करेंगे पहले, ठीक है। अगर क्लोज बटन प्रेस नहीं हुआ, आपको कैसे पता चलेगा कि क्लोज बटन प्रेस हुआ या नहीं हुआ? जब आप रिजल्ट बटन प्रेस करेंगे, अगर इनवैलिड शो होता है आपकी स्क्रीन के ऊपर, दैट मीन्स कि क्लोज बटन आपका प्रेस नहीं हुआ था जब पोल क्लोज हुआ। प्रिजाइडिंग ऑफिसर जो भी थे वहां पे, उन्होंने डायरेक्टली मशीन को स्विच ऑफ कर दिया क्लोज बटन प्रेस किए बिना। तो उस केस में क्या होगा, press total button of the CU. जैसा आपको पहले बताया, टोटल तो आपको प्रेस हर बार करना ही है, सेवनटीन सी और अपना जो आपका मशीन के अंदर का डेटा है उसको मैच करना है आपने हर मशीन का। वो तो आप प्रेस किया आपने, टोटल प्रेस किया, टोटल प्रेस करके आपने सेवनटीन सी के जो मैंने बताया पार्ट वन और आइटम नंबर सिक्स के ऊपर जितना काउंट आपका आ रहा है वही मशीन के ऊपर भी डिस्प्ले होना चाहिए, ठीक है। अगर वो मैच होता है, अगर वो मैच हो जाता है तो फिर आप क्लोज बटन जो है वो खुद प्रेस कर लेंगे। सुपरवाइजर जो होंगे वो सुपरवाइजर प्रेस करेंगे क्लोज बटन को and then press result button for getting the result data, ठीक है। तो अगर क्लोज बटन नहीं प्रेस हुआ है उस केस में आपने क्या करना है, टोटल बटन पहले प्रेस किया, मैच कर लिया सेवनटीन सी का पार्ट वन आइटम नंबर सिक्स के ऊपर जो काउंट लिखा हुआ है वो, और जो मशीन के ऊपर टोटल वोट शो हो रहे हैं वो, अगर वो मैच करते हैं क्लोज बटन सुपरवाइजर साहब खुद प्रेस कर लेंगे और फिर रिजल्ट बटन जो है वो प्रेस करके अपना जो फर्दर प्रोसेसिंग है उसको कंटिन्यू करेंगे। अगर क्या होता है कि total vote polled on the CU does not tally with the seventeen C part one item number six के साथ मैच नहीं होते, keep the CU back inside the carrying case. देखिए उस केस में सीयू आप लोग कैरिंग केस के अंदर डालना, अगर मैच नहीं होता, मिसमैच आ जाता है, तो उस केस में आपने क्या करना, कैरिंग केस में सीयू को डाल देना है। कैरिंग केस में डालने के बाद आरओ की कस्टडी में काउंटिंग हॉल के अंदर ही उस सीयू को रख देना है, ठीक है। And count the votes in the other machine as usual, और फिर नेक्स्ट मशीन जो आपके पास आएगी उसके ऊपर की काउंटिंग आप करेंगे, उसको चेक करेंगे, उस मशीन को आपने वहां पे छोड़ दिया। Action shall be taken as mentioned in para 14.5। अब इस मशीन के ऊपर एक्शन होगा अकॉर्डिंग टू दिस रूल जो आपके पैरा 14.5 में जो मेंशन्ड है, वो मैं आपको बताऊंगा 14.5 क्या है नेक्स्ट वीडियो के अंदर, ठीक है। तो ये है कुछ बेसिक सी इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग काउंटिंग। एंड दूसरा सबसे बड़ी बात कि यहाँ पे दो चीज़ें जो है डिस्क्रिपेंसीज, वो दो केसेस हमने ऐसे देखे, एक तो जिसमें डेटा ही मिसमैच अगर आता है तो उस केस में क्या करना है, एंड दूसरा दूसरा केस हमने देखा कि अगर क्लोज बटन प्रेस नहीं हुआ उस केस में हमें क्या एक्शन क्या एक्शन लेना है। ठीक है, तो सिचुएशंस उसके अकॉर्डिंगली जो जो अराइज हो रही हैं वो मैंने इसमें बताई। आई होप कि आपको ये प्रोसेस इतना सा समझ आ गया होगा। नेक्स्ट वीडियो के लिए आपको सब्सक्राइब कर लो इसको एंड बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि नोटिफिकेशन जैसे वो वीडियो डालूं आपको नोटिफिकेशन नेक्स्ट लेक्चर की वो आपके तक पहुंच जाए। तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा अगर कोई किसी किस्म का कोई डाउट या क्वेरी हुई आपकी, वो भी हम इंटरटेन करेंगे इसके अंदर। एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care, have a nice day, thank you very much, thank you.